नमस्कार, बबीता's किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं कैफ़े स्टाइल झागदार कॉफ़ी, जो कि बहुत आसानी से बनकर रेडी हो जाएगी और बहुत कम समय लगेगा इसको बनाने में। सर्दियों के मौसम में कॉफ़ी सबको पीना बहुत पसंद होता है और जब कैफ़े स्टाइल की झागदार कॉफ़ी हमें घर में ही पीने के लिए मिल जाए तो कॉफ़ी पीने का मज़ा दुगना हो जाता है। तो चलिए फटाफट से जान लेते हैं कि कॉफ़ी बनाने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी। कॉफ़ी बनाने के लिए हमें ये तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी, कॉफ़ी पाउडर, चीनी और दूध। कॉफ़ी पाउडर यहाँ हमें टू टेबल स्पून लेना है, फोर टेबल स्पून चीनी और एक बड़ा कप दूध का। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है। यहाँ पर हमें छोटा वाला मिक्सी का जार लेना है। छोटे वाले मिक्सी के जार में काफ़ी अच्छी कॉफ़ी बनकर रेडी होती है। तो हमने इसमें मिक्सी के जार में कॉफ़ी डाल ली है, ये देखिए। और यहाँ पर चीनी भी डाल लेते हैं। जितनी आपने कॉफ़ी ली है उससे डबल आपको चीनी लेनी है, ये हमेशा याद रखिए रेशियो। और थोड़ा सा दूध डाल लेंगे, दूध की जगह आप पानी भी डाल सकते हैं। एक साथ बिल्कुल भी ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालिए। जितना पानी या दूध लग रहा हो उसी हिसाब से आप डालें तो ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए इसे चला लेते हैं। मिक्सी को ऑन ऑफ करते हुए फेंट लेंगे। ये मैंने थोड़ा सा फेंट लिया है और ये एक हल्का सा मिक्सचर तैयार हो गया है। तो हम इसे इकट्ठा कर लेंगे स्पून की मदद से। और ये देखिए, इसमें मैं थोड़ा सा और दूध डालूँगी, थोड़ा गाढ़ा लग रहा है मुझे ये, तो मैंने दो चम्मच और डाल लिया है दूध। फिर से इसी तरह से ऑन ऑफ करते हुए चलाना है मिक्सी को, एक साथ बिल्कुल नहीं चलाना है, वरना आपकी कॉफ़ी फ्लफी नहीं बन पाएगी। तो ये देखिए, इस तरह से बार-बार इसी तरह से चलाना है और यह कम से कम चार से पाँच मिनट तक ऐसा करते रहना है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया कॉफ़ी बनकर रेडी हो गई है, फ्लफी हो गई है और कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है, ब्राउन कलर आ गया है इसका। ये देखिए, बिल्कुल ऐसी ही कॉफ़ी हमें चाहिए थी। कैफ़े वाले भी बिल्कुल ऐसी तरह से तैयार करते हैं कॉफ़ी। तो चलिए इसे बाउल में निकाल लेते हैं। तो ये मैंने निकाल लिया है। अब एक तरफ हम दूध उबाल लेते हैं। तो ये मैंने दूध उबाल लिया है, बस एक उबाल आने तक ही इसे उबालना है, ज़्यादा नहीं उबालना है। गैस बंद कर देंगे। और आगे ये मैंने दो कप ले लिए हैं। इसमें एक बड़ा टेबल स्पून मैंने कॉफ़ी का डाल दिया है। टीस्पून से डाल रहे हैं तो आप दो टीस्पून डालिए। थोड़ा सा दूध अभी डालना है।
ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा दूध डाल लेना है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। अभी एक साथ पूरा दूध नहीं डालना है। तो हमने इसे अच्छे से फेंट लिया है, ये देखिए। और अब बाकी का गरम दूध हमें डालना है, उबलता हुआ ही गरम गरम दूध डालना है और थोड़ा ऊंचाई से डालना है ऊपर से, ताकि झाग अच्छे से आ जाए। ये देखिए कितनी बढ़िया झाग बनकर आ गई है। मैंने यहाँ दो कप कॉफ़ी बनाई है। एक कप कॉफ़ी को मैंने सिंपल ही रखा है और दूसरे कप को मैं बेस देने के लिए इसे ऊपर से थोड़ा सा कॉफ़ी डाल रही हूँ। और ये देखिए, और इसे डेकोरेट कर लेती हूँ इस तरह से। ये चॉकलेट सिरप है, इससे मैंने इसे डेकोरेट कर लिया इस तरह से। और डिज़ाइन, कोई भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं या ऊपर से कॉफ़ी पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक स्टील की स्टिक ले ली है, इसी से मैं बना रही हूँ। लकड़ी से भी बन जाता है, टूथपिक से बहुत अच्छे से बनता है ये। तो इस तरह से डिज़ाइन बना लेना है, बिल्कुल बाहर से अंदर की तरफ ले जाते हुए ये डिज़ाइन बहुत अच्छे से बन जाती है। तो ये देखिए मैंने बना ली है। मैंने इसे इस तरह से डेकोरेट किया है, आप अपने हिसाब से कर लीजिए, कई तरह से डिज़ाइन बनती है इसमें। तो लो बन गई ना बिल्कुल कैफ़े स्टाइल वाली कॉफ़ी, और इसका टेस्ट भी बिल्कुल कैफ़े वाला ही होता है और झाग भी बिल्कुल कैफ़े वाले जैसे ही आई है। कॉफ़ी बनाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है कि आप जब पानी या दूध मिला रहे होंगे तो थोड़ा-थोड़ा करके डालिए। जैसे आपको लगे कि ये गाढ़ा है तो थोड़ा और डाल दीजिए, एक साथ बिल्कुल भी ना डालें। दूसरी बात यह है कि आप जब इसे फेंट रहे होंगे तो एक साथ मिक्सी ना चला के ऑन ऑफ करते हुए चलाइए, तो आप बहुत ही अच्छी कॉफ़ी बनाकर रेडी करेंगे। तो यदि आपको मेरी ये कॉफ़ी बनाने की ट्रिक अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.